तो पीपल कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे। सो गाइस आज की जो वीडियो इस टॉपिक पर रहने वाली है कि हम जो है मेरी रिट्स में ऑटोफोल्डिंग मिरर्स इंस्टॉल करने वाले हैं। ऑटोफोल्डिंग मिरर से मेरा मतलब ये है कि आपने देखा होगा अंदर से ही जो है मिरर्स खुल जाते हैं, बंद हो जाते हैं। बहुत सारी गाड़ियाँ बेस वेरिएंट्स उन सब में नहीं आता है एंड कई गाड़ियाँ हैं जिसमें शोरूम वालों ने अभी तक नहीं दिया है। तो आज मैं सारी इंस्टॉलेशन कराने वाला हूँ, तो मेक श्योर ये वीडियो आप एंड तक देखें। सो गाइस वीडियो स्टार्ट होने से पहले सब्सक्राइब बटन पे दबाना ना भूलें और जैसे ही आप सब्सक्राइब बटन पे दबा देंगे उसके बाद आपके पास एक बेल आइकन आएगा और उसे भी दबा दें ताकि आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए कि मैंने कब नई वीडियोस डाली हैं। तो गाइस ये जो मिरर्स हैं ये मैनुअल हैं, आप देख सकते हो कि मैनुअल मिरर्स हैं और इसमें कुछ भी नहीं है। सेम उसी तरह से अगर मैं आपको उस तरफ का भी दिखा दूँ, यहाँ का भी ये मैनुअल ही रहने वाला है। जो मिरर है ये मैनुअल है और अब जो मोहित भैया है इन्हें ऑटोमेटिक में ऑटोमेटिक कन्वर्ट करने वाले।
ऑटोमेटिक करेंगे आज।
काम जो है सारा ओमकार एक्सेसरीज पे हो रखा है, ठीक है।
आज हमने और कोई काम नहीं करना आज, मतलब कस्टमरों के लिए शॉप बंद है, आज यही काम करना है पूरे दिन में हमने को।
तो गाइस आज जो है रिट्स को वापस एक इसमें मॉडिफिकेशन हो रही है एंड अगेन वो मोहित भैया ही कर रहे हैं, तो आगे करते हैं। ये रहा जो है मैनुअल मिरर यहाँ पे और ये थोड़ा बहुत टूटा हुआ भी है तो उसका भी देख लेंगे जो भी जुगाड़ होगा। तो मोहित भैया ऐसे ही करेंगे ना ऑटोमेटिक में कन्वर्ट,
हाँ सर, इसी को करेंगे और इसमें कोशिश करूँगा इंडिकेटर भी लगाएंगे प्रॉपर फिटिंग के साथ।
अच्छा साइड में जो होते हैं ना।
हाँ बिल्कुल ज़बरदस्त।
तो गाइस एकदम जो सारा काम है वो बढ़िया से होने वाला है एज़ पर मोहित भैया। और यहाँ पे चलती हैं भैया अपने ऑफिस की तरफ। <laughs> गाइस यहाँ पे जो है स्टार्ट हो चुका है धीरे धीरे जो भी काम है मोहित भैया यहाँ पे करना स्टार्ट कर रहे हैं अब। तो लगेगा भैया कितना टाइम लग जाता है लगभग इस काम में?
भैया मैं तो फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ,
अच्छा फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ। तो गाइस यहाँ पे जो है अभी फर्स्ट टाइम हो रहा है ये काम। और वैसे अंदाजन आपने जो दूसरी गाड़ियों में करा है जिनमें नहीं होता आधे घंटे में, इसमें फिर भी 2, 3, 4 घंटे भी लग सकते हैं ना, कुछ भी हो सकता है।
दूसरी गाड़ी में तो हम आधे घंटे में करते थे, कुछ भी हो सकता है, अल्लाह मालिक है।
सो गाइस देखते हैं। दूसरा जो है मिरर यहाँ पे खुल चुका है ना, आप देख सकते हैं ऐसा कुछ रहने वाला है जो दूसरा मिरर है। तो अभी जो है दोनों तरफ के मिरर्स उतर चुके हैं और यहाँ पे जो भैया हैं वो तैयारी कर रहे हैं पूरी अब कि इनको जो है ऑटोमेटिक में कन्वर्ट कर दिया जाए। तो सबसे पहली मॉडिफिकेशन तो ये होने वाली है कि जो मिरर्स हैं इनको ऑटोमेटिक में कन्वर्ट करा जा रहा है। ऑटोमेटिक में कन्वर्ट होने के बाद दिखाऊंगा, 2-3 घंटे का है तो वो तो पूरा कवर नहीं करूँगा कि 2-3 घंटे में क्या क्या हो रहा है। जब पूरा काम हो जाएगा उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा एक्चुअल में जो है कैसा कुछ रिजल्ट सामने आ रहा है निकल के। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि सारे जो उर्जे पुर्जे हैं वो खुल चुके हैं पूरे के पूरे। एंड अब जो है नेक्स्ट काम होने वाला है कि भैया इसमें कैसे, मतलब प्रोसीजर तो नहीं पता पर फिर भी क्या कुछ होगा आगे, इसमें मिरर लगा दो है ना।
अभी देखते हैं सर इसमें क्या करना है, फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ, फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ।
फर्स्ट टाइम कर रहे हो? एक मिनट, हाँ फर्स्ट टाइम कर रहे हैं। तो मोहित भाई बता रहे हैं कि फर्स्ट टाइम हो रहा है इसमें, तो अभी नहीं पता एक्चुअल में कि क्या कुछ होने वाला है। बट आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये तो पूरा का पूरा यूनिट रखी है यहाँ पे और ये जो अस्थि पंजर खुलने के बाद कुछ ऐसा लगता है।
हाँ देखो
तो गाइस यहाँ पे जो काम है वो ऑलमोस्ट फाइनल स्टेज पे जा रहा है अपनी, और यहाँ पे जो है लग चुका है। अब इसके बाद जो है इसमें सिर्फ शीशा लगाना बाकी है और जो पीछे का कवर लगाना बाकी है। अपार्ट फ्रॉम that सब कुछ जो है पूरा हो चुका है एकदम बढ़िया से। तो यहाँ पे जो काम होते होते अभी आप लगा लो दिन में हमने स्टार्ट करा था और ऑलमोस्ट ही रात हो ही चुकी है।
तो यहाँ पे जो है थोड़ी देर में, भैया कितनी देर लगेगी अब और इसमें?
इसमें भी इस वाले में 1 घंटा लगेगा।
अभी लग जाएगा। तो गाइस इसमें 1 घंटा अभी भी लग जाएगा।
हाँ, 1 घंटा।
आप देख सकते हैं कि अभी जो है सिर्फ बाहर बाहर का ढांचा तैयार हुआ है, तो 1 घंटे बाद मैं दिखाता हूँ आपको क्या कुछ सीन है। सो गाइस यहाँ पे हो चुका है, मिरर के अंदर फिटिंग कर दी गई है पूरी। एंड ये एडजस्टेबल मिरर आप देख सकते हैं कि वो अंदर से ऑटोमेटिकली बाद में कंट्रोल होगा। अभी यहाँ पे सिर्फ इतना हो रहा है, तो वो बाद में होगा ना।
हाँ हाँ
तो गाइस आप देख सकते हैं कि इतना हो रहा है ये। एंड फोल्डिंग वोल्डिंग भी सारी चीज़ें हो चुकी हैं, वो अभी मैं आपको दिखाऊंगा लगने के बाद, गाड़ी वहाँ पे अपनी लगने के बाद दिखाऊंगा। एंड सारा मोहित भैया ने करा है। सुबह से बैठे हैं ना भैया, लगभग 5-6 घंटे हो चुके हैं इसको।
हाँ, सुबह से बैठे हैं। हाँ, 5-6 घंटे हो गए हैं।
तो गाइस देख सकते हो आपकी जो काम है पहली बार हो रहा है इंडिया में ही नहीं वर्ल्ड में भी कि किसी रिट्स LXI में ये सब कुछ हो रहा है। एंड इन केस अगर आपके पास भी गाड़ी हो तो आप भी करवा सकते हैं आके मोहित भैया से, नंबर स्क्रीन पे फ्लैश हो ही रहा होगा। तो गाइस उधर तो मेरी गाड़ी में काम हो ही रहा था, अगर आपको दिख रहा होगा वहाँ पे बोनट खुला है, उधर के भी साइड फोल्डिंग मिरर है। साथ ही साथ वितारा ब्रेजा भी आई हुई है आज एक, उसके भी सेम मोहित भैया जो है साइड फोल्डिंग मिरर्स कर रहे हैं। और भैया कितनी देर लग जाती है लगभग इस काम में?
1 घंटा लग जाता है भैया, सर्दी बहुत है इसमें।
1 घंटा सर्दी की वजह से। और भाई लोग आए हुए पंजाब से, भटिंडा से। नंबर दिखा दूँ आपको इन केस अगर आपको विश्वास ना हो तो। गाइस ये गाड़ी का नंबर है 111 है। और साइड मिरर्स जो है उसकी इंस्टॉलेशन शुरू हो चुकी है, 1 घंटे का टाइम लगेगा ऑलमोस्ट। तो पूरी दोनों जब जैसी गाड़ी में हो जाएगी उसके बाद मैं दिखा दूंगा कि साइड मिरर्स की कैसी हो चुकी है। सो गाइस साइड के जो साइड फोल्डिंग मिरर्स हैं वो लग चुके हैं यहाँ से, और उधर का भी लग चुका है। अभी मैं प्रॉपर फंक्शनिंग दिखाऊंगा आपकी कि प्रॉपर फंक्शनिंग कैसे हो रही है। यहाँ पे जो दोनों साइड मिरर्स हैं वो इंस्टॉल हो चुके हैं पूरे। एंड अब मैं चाबी से आपको दिखाता हूँ कि चाबी से कैसे खुल रहे हैं एक्चुअल में। तो गाइस आप ये देख सकते हैं कि जैसे ही बंद करेंगे तो ये जो मिरर्स हैं, तो गाइस बंद करने पे मिरर आप देख सकते हैं कि ये बंद हो रहे हैं प्रॉपरली। एंड उस तरफ की भी मैं वापस अगेन अगर आपको जाके दिखाऊं तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि खोलने पे ये जो मिरर है ये भी खुलेगा। एंड आपको थोड़ा सा वीडियो क्लियर नहीं होगी because सर्दी इतनी ज़्यादा है, धुंध काफ़ी ज़्यादा है। तो गाइस आप देख सकते हैं कि खोला है मैंने यहाँ से, एंड खोलने पे जो शीशे हैं अपने आप ऑटोमेटिकली ओपन हो रहे हैं। तो साइड फोल्डिंग मिरर्स हैं वो ऑटोमेटिकली हो चुके हैं नीचे वाले जितने वेरिएंट्स हैं उनमें। तो आप खुद देख सकते हैं कि प्रॉपर फंक्शनिंग दोनों मिरर्स हैं उनकी हो रही है। तो गाइस ये भाई लोग आए हुए हैं भटिंडा से, और कितनी दूर पड़ जाता है भैया लगभग?
भैया अप्रॉक्स 300 से अबव ही होगा।
300 से ज़्यादा ही पड़ेगा भटिंडा, है ना? 300। तो गाइस देख सकते हैं आप लोग भैया आए। तो भैया कैसा लगा आपको काम, सेटिस्फाइड हो?
बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया, बस टाइम थोड़ा ज़्यादा लगा होगा, टाइम लगना ही है।
टाइम तो लगना ही है फिर। अच्छा काम भाई साहब की ज़्यादा है ना, थोड़ी सी काम में टाइम लगा ही देते हैं, पहुंच ज़्यादा है।
सो गाइस देख सकते हैं मेरी वाली जो गाड़ी है उसमें भी लग जाएंगे अभी। आज सेकंड दिन हो चुका है, बट वो पहली बार होता है उसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लग रहा है। एनीवे सेटिस्फाइड हो ना भैया?
हाँ भैया।
चलो ठीक है। सो गाइस गाड़ी का जो काम है फाइनली कंप्लीट होने की तरफ है, ऑलमोस्ट कंप्लीट हो ही चुका है इस तरफ का। आप देख सकते हैं कि सबसे पहली बात कि इसमें ऑटो फोल्डिंग मिरर्स तो आते ही नहीं है, तो वो भी लग चुके हैं, वो लगे हुए आपको दिखा दूंगा। बट आपने साइड में देखा होगा कि ये जो लाइट है इसकी ये भी लग चुकी है, इसमें रिफ्लेक्टर्स इंडिकेटर्स हैं सॉरी। और ऑटो फोल्डिंग कितनी देर में होगा भैया?
15
15-20 मिनट है। सो गाइस ऑलमोस्ट थोड़ी देर में अब कंप्लीट होने वाला है और कंप्लीट होने के बाद आपको एक्चुअल में दिखाता हूँ क्या कुछ है। सो गाइस जैसे कि आप देख रहे हैं कि काम धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। उसके बाद अब ये जो स्विच है लग जाएगा इसमें, एंड जेन्युइन स्विच है भैया।
हाँ, जेन्युइन स्विच है, ब्रांड न्यू है,
So guys brand new genuine switch लग जाएगा साइड में, जो अपना ड्राइवर साइड है उस तरफ। एंड यहाँ से ऑटोमेटिक मिरर्स जो है ऊपर कंट्रोल भी होंगे, ओपन बंद सब कुछ होगा। तो वो दिखाता हूँ मैं यहाँ पे आपको।
फोल्डेबल में।
ऑटो फोल्डिंग मिरर्स जो हैं इससे हो जाएंगे। तो भैया आप उस तरफ इंस्टॉल करने वाले हैं इसको। सो गाइस ऑटो फोल्डिंग की की वाली रिले, यानी कि जैसे ही मैं की को दबाऊंगा तो अपने आप ये, जैसे ही मैं ओपन करूंगा तो शीशे ओपन हो जाएंगे, एंड जैसे मैं बंद करूंगा तो बंद हो जाएंगे। तो वो इंस्टॉलेशन भी होगी, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। एंड काम जो हो रहा है अगेन बताता हूँ, सारा ओमकार एसेसरीज पे हो रहा है। सो गाइस ये रिले रहने वाली है जो की ऑटो फोल्डिंग है उसकी, तो ये भी इंस्टॉल करी जाएगी। ये भी सुजुकी की आप देख सकते हैं, तो ये इंस्टॉल हो जाएगी। उसके बाद जब प्रॉपर फंक्शनिंग स्टार्ट होने वाली है उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। एंड सारा काम आप यहाँ देख रहे हो कपलर टू कपलर रहा है, क्योंकि मोहित भैया अपने कपलर भैया हैं।
हाँ,
ये जो है ये अंदर वाली वायरिंग में सेटअप होने वाला है, बनाई है मतलब, हाँ आती तो है नहीं आगे से, है ना।
जो हमने वायरिंग बनाई है इसकी प्रॉपर देखिए, आते तो नहीं, हमने बनाई है, इसका प्लग एंड प्ले सिस्टम करा है।
सो गाइस देख सकते हैं अब जो है इसमें लगना बाकी है, लग जाएगा उसके बाद दिखाता हूँ। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि भैया ने जो है जेन्युइन जो स्विच था वो लगा दिया है। तो बीच में बेसिकली यहाँ पे जो होता है हेडलैम्प्स को लेवल का होता है, इसके बगल मेरा सीएनजी का था। यहाँ पे जो है पूरा अपना हो चुका है, जिससे लेफ्ट राइट का भी मैं कंट्रोल कर सकता हूँ। एंड यहाँ से ऑटो क्लोज और वो जो है वो भी हो जाएगा। तो ये जेन्युइन पार्ट था एंड एकदम भैया ने अंदर सेट कर दिया, सो that कि कन्वीनियंस और मैं अंदर से ही कर लूँ, ऐसे खुलने वुलने वाला कोई सीन नहीं और निकलेगा भी नहीं। बहुत टाइटली यहाँ पे लगाया गया है।
हाँ।
तो ऐसा आप देख सकते हैं, लगने के बाद तो मैं आपको दिखाई दूंगा। सो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो मिरर है वो लग चुका है। मैं आपको बता दूँ कि मैं भिवानी आया हुआ हूँ एंड मेरी गाड़ी वो खड़ी दूसरी वाली बलेनो। आप में से कई लोग पूछ रहे थे कि भाई तूने बलेनो बेच दी है क्या? तो गाइस बलेनो नहीं बेची है। यहाँ पे आप देख सकते हो Harsh VLOGS लिखा हुआ है। सो गाइस ये जो काम हुआ है ये पहली बार हुआ है इंडिया में कि किसी रिट्स में जो है ऑटो फोल्डिंग मिरर लग चुके हैं। इसी तरह आप हर गाड़ी में लगवा सकते हैं। तो भाई अब मैं आपको इसको फंक्शनिंग में दिखाता हूँ कैसे कुछ रहने वाले हैं। सो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इधर जो है स्विच बिल्कुल भी बुरा नहीं लग रहा है, एकदम जेन्युइन टाइप सा लग रहा है जैसे जेन्युइन होते हैं। यहाँ पे लगा हुआ मेरा सीएनजी का, इसके बाद जो एडजस्टमेंट का है एंड उसके बाद है ऑटो फोल्डिंग का है। तो गाइस अब मैं यहाँ से एक बार ये खिड़की उतार के, विंडो उतार के आपको दिखा देता हूँ कि ऑटो फोल्डिंग है वो कैसे काम कर रही है गाइस बेसिकली। तो यहाँ पे ये मिरर ऐसे ही मैं अंदर बैठ जाता हूँ एक बार। सो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे मिरर है, इधर से मैं बंद करता हूँ, यहाँ से देखते हैं। सो गाइस वापस यहाँ से खोलता हूँ। सो गाइस देख सकते हैं कि जो ऑटो फोल्डिंग मिरर्स हैं वो सक्सेसफुली लग चुके हैं मेरी जो गाड़ी है उसमें, एंड उसमें लग चुके हैं। उसके बाद गाइस अब मैं यहाँ पे बात करूँगा कि इनमें क्या डिपर्स जो इंडिकेटर्स हैं वो इंस्टॉल हुए हैं। तो गाइस बिल्कुल इनमें इंडिकेटर्स भी इंस्टॉल हुए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि अगर कोई सिर्फ ऑटोफोल्डिंग मिरर्स भी करता हो वो बहुत बड़ी बात है, बट यहाँ पे जो है मोहित भैया ने इंडिकेटर्स भी लगाए इन शीशे में, तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रही है मेरी रिट्स। एंड पहली बार ऐसा हुआ है पूरे वर्ल्ड में कि रिट्स में किसी ने जो है ऐसा काम किया है। तो गाइज इन केस अगर आपके पास भी कोई गाड़ी है तो आप भैया से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मोहित भैया से, कि आपको ऑटोफोल्डिंग मिरर्स लगवाने हैं आपकी गाड़ी में। नंबर जो है स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा होगा। एंड यहाँ पर बात करूँ गाइज, इस साइड का जो मिरर है वो नहीं इंस्टॉल हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं नहीं इंस्टॉल हुआ है जो मिरर है वो, क्योंकि मेरे को थोड़ी जल्दी हो गई थी, मैं भिवानी आया हूँ, आपने देखा कि इधर का जो है वो बिना लगवाया आ गया, तो वो भी लगवा लूँगा मैं बाद में। बट एज ऑफ now जो है यहाँ पे आप देख सकते हो इधर है, ये इंस्टॉल हो चुका है। एंड गाइज अभी रिले की इंस्टॉलेशन इसमें बाकी है, जिसमें कि चाबी से ही जैसे मैं अगर बंद ऑन करूँगा तो अपने आप ही मिरर्स हैं बंद ऑन हो जाएंगे। तो आप भी कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं कि आपको कैसे लगे जो मेरे रिट्स में ऑटोफोल्डिंग मिरर है। मुझसे पूछा तो बहुत ही भयंकर लग रहे हैं भाई ये जो मिरर्स हैं। उस तरफ में भी सेम ऐसे होंगे ना, आपने वितारा ब्रेजा में भी देखा होगा, तो किसी भी गाड़ी में जो है आप ये ऑटोफोल्डिंग मिरर्स इंस्टॉल करवा सकते हैं। सो गाइस इस वीडियो में से इतना ही था। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई तो शेयर सब्सक्राइब लाइक करना मत भूले। जैसे कि आपने देखा कि हमने जो है ऑटोफोल्डिंग मिरर्स हैं गाड़ी में इंस्टॉल करे हैं, पीछे आप देख सकते हैं कि जल रहे हैं अभी ऑटोफोल्डिंग मिरर्स। तो कोई भी गाड़ी हो, ये रिट्स है, मेरी रिट्स में ये पहली बार हुआ है वर्ल्ड में, मोहित भैया ने कराया कि किसी रिट्स में जो है ऑटोफोल्डिंग मिरर्स इंस्टॉल करे गए हैं। इनकेस आपके पास कोई भी गाड़ी हो आप ये ऑटोफोल्डिंग मिरर्स इंस्टॉल करवा सकते हैं आपकी गाड़ी में। बहुत ही कम खर्चा आता है इन्हें करवाने में, बट ये एक अपग्रेड बहुत ही ज़्यादा रिक्वायर्ड अपग्रेड होता है। तो गाइस कहाँ से हुआ काम, तो ओमकार एसेसरी Shalimar Bagh से सारा काम हुआ है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई तो शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलें। Bye bye and thanks.